आज मैं आपके सामने परमेश्वर ने कहा उसका दूसरा भाग प्रस्तुत करूँगा। मेरी ऐसी आशा है कि आपने पहला भाग ज़रूर सुना होगा और आशीषित हुए होंगे। आइए हम आज उसका दूसरा भाग देखेंगे। और जैसे कि पहले भाग में मैंने कहा कि आ, बहुत लोग सोचते हैं भाई ये पृथ्वी कैसे आए जब जन जंतु जीवन कैसे आया पेड़ पौधे कैसे आए सूरज चाँद सितारे मिल्की वे सौर मंडल पूरा संसार कैसे आया। एक प्रश्न है और ये स्वाभाविक है लेकिन हम आ, इसका उत्तर सिर्फ़ एक ही जगह हमें मिलता है और वो है परमेश्वर का वचन बाइबल। और उसी में से हम आ, देख रहे हैं कि किस प्रकार से परमेश्वर ने कहा और हो गया। चलिए इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं फिर से वही यूहन्ना रचित सुसमाचार वाली बात आपके सामने रख देता हूँ, जो मैंने पिछले बार भी बताया। यूहन्ना उसका पहला अध्याय, पहला तीन पद। आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। यही आदि में परमेश्वर के साथ था। सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न ना हुई। तो हम देखते हैं वचन के द्वारा जो उसने कहा। मैं भी अभी आपके सामने कहने के द्वारा आप परमेश्वर का वचन आपके सामने रख रहा हूँ। तो आइए, हमने पिछले भाग में देखा था जो ग्यारह पद तक था कि कैसे उसने उजियाला बनाया, पानी बनाया, जल बनाया, पृथ्वी बनाई, हरी घास उगाया, पेड़ पौधे, फलदायक वृक्ष उसने बनाए। आइए हम उससे आगे बढ़ेंगे और हम देखेंगे बारहवां पद से, जो कि पिछले बार भी मैंने आपके सामने पढ़ा था। इस प्रकार पृथ्वी से हर हरी घास और छोटे छोटे पेड़ जिनमें अपनी अपनी जाति के अनुसार बीज होते थे और फलदायी वृक्ष जिनके बीज एक एक जाति के अनुसार उनमें होते थे, उगे। और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है, साँझ हुई, भोर हुआ, इस प्रकार तीसरा दिन हुआ। तो तीन दिन में परमेश्वर ने इतनी सृष्टि की। चलिए हम और आगे बढ़ते हैं। हमने वो बात देख रहे हैं जो परमेश्वर ने कहा, इसका दूसरा भाग, ठीक है। फिर परमेश्वर ने कहा, चौदहवां पद मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ। फिर परमेश्वर ने कहा, दिन को रात से अलग करने के लिए आकाश के अंतर में ज्योतियाँ हों और वे चिन्हों और नियत समयों और दिनों और वर्षों के कारण हो, और वे ज्योतियाँ आकाश के अंतर में पृथ्वी पर प्रकाश देने वाली भी ठहरे, और वैसा ही हो गया। तब परमेश्वर ने दो बड़ी ज्योतियाँ बनाई, उनमें से बड़ी ज्योति को दिन पर प्रभुता करने के लिए और छोटी ज्योति को रात पर प्रभुता करने के लिए बनाया, और तारागण को भी बनाया। परमेश्वर ने उनको आकाश के अंतर में इसलिए रखा कि वे पृथ्वी पर प्रकाश दें तथा दिन और रात पर प्रभुता करें और उजियाले को अंधियारे से अलग करें। और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है। तब साँझ हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार चौथा दिन हो गया। तो हमने देखा कि चौथे दिन में परमेश्वर ने क्या बनाया? दो ज्योतियाँ। और वो दो ज्योतियाँ क्या है? सूरज और चाँद। ठीक है। और ये जो सूरज और चाँद हैं, वो हमारे दिन पर दिन और हफ्ते में हफ्ते, महीने महीने, साल साल चलते चले आ रहे हैं, जैसा परमेश्वर ने आज्ञा दिया था। बस उसको परमेश्वर को कहना था और ऐसा हो गया। सूरज सूरज इतना बड़ा है कि हम उसको अपने नंगी आँखों से नहीं देख सकते, हमारी आँखें जल जाएँगी, मतलब आ, बहुत मुश्किल होता है। कभी भी आप अपने आ, नंगी आँखों से आ, सूरज को ना देखें, कोई दूसरा कुछ अपरेचस लेकर के देखें, है ना, इतना चमकदार है। और रात के लिए उसने क्या बनाया? चाँद। अरे साहब, जब चाँद के बारे में बात करते हैं तो बहुत सारे कविताएँ, फिल्म्स और रोमांस और ये वो चीजें आती, लेकिन ये सब तो, ये तो मनुष्यों की बनाई हुई चीजें। रात में चाँद उजाला देता है, बड़ा मीठा मीठे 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 जैसे बोलते ना, उतना चमक भी नहीं, बहुत सुंदर। कभी चाँद पूरा होता है तो कभी चाँद क्वार्टर होता है तो कभी आधा होता है, लेकिन सूरज तो पूरा अपना निकलता रहता है, सवेरे निकलता है और शाम को अस्त होता है। अभी जब मैं आपके सामने ये एपिसोड दे रहा हूँ तो सूरज अस्त हो गया है, शाम हो गई, अंधियारा हो गया। ये सब शुरू से भाई वैसा ही है, परमेश्वर ने कहा और वैसे ही हो रहा है। और ये सूरज जो है वो क्या है? ज्योति है, जो चिन्ह है, समयों के बारे में बताते हैं, दिनों के बारे में बताते हैं, वर्षों के बारे में बताते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि एक साल में 365 दिन सूरज जो है अपना आ, प्रकाश देता रहता, बहुत जबरदस्त प्रकाश, ठीक है। और अगर सूरज ना हो तो भैया हम जिंदे नहीं रहेंगे, उजाला कहाँ से आएगा भाई? हाँ, हम तो कब के मर जाएँगे। सूरज से हमें जीवन मिलता है। जी हाँ।
सो ये ज्योतियाँ जो परमेश्वर ने बनाया, हमारे लिए बनाया, है ना? बड़ी ज्योति जो दिन पर प्रभुता करता और छोटी ज्योति जो रात में प्रभुता करती है। और इस प्रकार से ये लगातार हज़ारों सालों से ऐसा होता चला रहा है। परमेश्वर का धन्यवाद हो। जी हाँ। तब साँझ हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार चौथा दिन हो गया। तो चौथे दिन में क्या बनाया? चाँद, सितारे, है ना? तारे भी बनाए और हज़ारों तारे, लाखों तारे, करोड़ों तारे हैं, है? जो सूरज है वो भी एक तारा ही है, लेकिन वो और तारों के तुलना में बहुत छोटा तारा है। तो आप समझ लीजिए दूसरे तारे कितने बड़े होंगे। ऐसा बताते हैं कि रात में वो छोटे टिमटिमाते तारे जो दिखते हैं ना, मालूम क्यों इतने छोट, छोटा दिखता है? क्योंकि वो हमसे करोड़ों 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 दूर मतलब मील दूर हैं, हैं? तो ये देखते ये परमेश्वर का वचन है। परमेश्वर ने कहा हो गया। हम उस परमेश्वर की आराधना करते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। उसके बाद हम आते हैं बीसवां पद। चलिए देखते बीसवें पद में क्या देखा दिखाई देता है यहाँ पर। फिर परमेश्वर ने कहा, जल जीवित प्राणियों से बहुत ही भर जाएँ और पक्षी पृथ्वी के ऊपर आकाश के अंतर में उड़े। इसलिए परमेश्वर ने जाति जाति के बड़े बड़े जल जंतुओं की और उन सब जीवित प्राणियों की भी सृष्टि की, जो चलते फिरते हैं, जिनसे जल बहुत ही भर गया, और एक एक जाति के उड़ने वाले पक्षियों की भी सृष्टि की। और परमेश्वर ने देखा कि क्या है, अच्छा है। परमेश्वर ने यह कह के उनको आशीष दी, फूलो फलो और समुद्र के जल में भर जाओ और पक्षी पृथ्वी पर बढ़ें। तब साँझ हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार पांचवा दिन हो गया। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ जो दिखाई देता है इस परमेश्वर के वचन में, अभी तक तो कोई जीवन नहीं था भाई, घास फूल पौधे और सूरज चाँद सितारे, लेकिन जीवित प्राणी कोई ऐसा दिखाई नहीं दिया। अब जीवन से पूरा जल भर गया। आकाश में तरह तरह के पक्षियाँ उड़, उड़ने लगे, छोटे बड़े हैं, और मछलियाँ, मगरमच्छ, वेल, और पता नहीं है मैं क्या बोलूं, मुझे तो नाम भी याद नहीं आ रहा, आप समझ रहे हैं। पूरे जल में, नदियों में, समुद्र में बड़े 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 वेल से लेकर के छोटी छोटी मछलियां, रंग बिरंगी मछलियां, और आकाश में सुंदर सुंदर पशु पक्ष पशु पक्षी हो गए, समुद्र के जल में भर गए और पक्षी पृथ्वी पर बढ़े। हज़ारों किस्म के पक्षी हैं। कुछ तो बहुत ही बड़े बड़े हैं, कुछ बहुत ही क्यूट छोटे छोटे हमें दिखाई देते हैं ना? और उनकी आवाज़ तो अरे साहब, क्या ज़बरदस्त आवाज़ होती है उनके यहाँ। कुछ तो ऐसे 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 वो करते जैसे सीटी बजाते हैं अपने गर्लफ्रेंड को या बॉयफ्रेंड को <laughs> बुलाने के लिए इतनी सुंदर सुंदर सीटी बजाते हैं वो। आपने जरा आप अपने एक ऐसे स्थान में जाइए जहाँ जंगल हो और आप सुनिए, देखिए कितनी सुंदर सुंदर पक्षियों की अच्छा अच्छा आने वाली आवाज़ आती है। परमेश्वर का धन्यवाद हो कि ये सब पृथ्वी उनसे भर गई। हम्म? तो ये हम देखते हैं इस प्रकार से पांचवा दिन हो गया। <clears throat> फिर हम देखते हैं चौबीसवें पद में, ठीक है, चौबीसवां पद क्या लिखा हुआ? फिर परमेश्वर ने कहा, पृथ्वी से एक एक जाति के जीवित प्राणी अर्थात घरेलू पशु और रेंगने वाले जंतु और पृथ्वी के वन पशु जाति जाति के अनुसार उत्पन्न हो और वैसा ही हो गया। इस प्रकार परमेश्वर ने पृथ्वी के जाति जाति के वन पशुओं को और जाति जाति के घरेलू पशुओं को और जाति जाति की भूमि पर सब रेंगने वाले जंतुओं को बनाया और परमेश्वर ने देखा कि क्या है, अच्छा है, बहुत अच्छा है। वही पाँचवें दिन ये हुआ, हम देखते हैं यहाँ पर। पशु पशु तो बन गए, लेकिन आ, मतलब पक्षियाँ तो बन गए, अब पशु की बन, बनने की ज़रूरत है। गाय, बैल, बकरी, कुत्ते, बिल्ली, चूहे, है, अरे साहब नाम क्या लें, आप जानते हैं, हैं? हर प्रकार के कछुए हुए, हिरण हुआ, मतलब सांप वाप, ये ताम झाम सब कुछ जो ज़मीन पर रेंगने वाले, चलने वाले, हम्म भैंस हुआ जो हमें दूध देती है, गाय हमें दूध देती है हा? हमारे लिए। तो ये सब परमेश्वर ने कहा और वैसा ही हो गया। बस कहने की बात है भाई, हम तो नहीं कर सकते ऐसा, वो तो परमेश्वर है ना, वो तो जीवित परमेश्वर है, उसके पास सामर्थ्य है, वो सामर्थी परमेश्वर है, वो जो चाहे वो करे, करे। बस हमें परमेश्वर के आ, अंडर में रहना है, परमेश्वर के अधिकार में रहना है। जो कुछ वो करता है भाई हमारे भले के लिए करता है, है ना, ये तो बात है। चलिए, ये तो हो गया पशु पक्षियों के बारे में। अब हम आते हैं भाई मनुष्य के बारे में। मनुष्य की भी सृष्टि उसी ने की ना, छब्बीस पद। फिर परमेश्वर ने कहा, फिर वो कहा, वही आ गई पहले बात, परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएँ और वे समुद्र की मछलियों और आकाश के पक्षियों और घरेलू पशुओं और सारी पृथ्वी पर और सब रेंगने वाले जंतुओं पर जो पृथ्वी पर रेंगते हैं, अधिकार रखे। तब परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार उत्पन्न किया। अपने ही स्वरूप के अनुसार परमेश्वर ने उसको उत्पन्न किया, नर और नारी करके उसने मनुष्यों की सृष्टि की। और परमेश्वर ने उनको आशीष दी और उनसे कहा, फूलो फलो और पृथ्वी में भर जाओ और उसको अपने वश में कर लो और समुद्र की मछलियों तथा आकाश के पक्षियों और पृथ्वी में चलने वाले, रेंगने वाले सब जंतुओं पर क्या करो? अधिकार रखो। फिर परमेश्वर ने उनसे कहा, सुनो, जितने बीज वाले छोटे छोटे पेड़ पौधे सारी पृथ्वी के ऊपर हैं और जितने वृक्षों में बीज वाले फल होते हैं, वे सब तुम, तुमको मैंने दिया है, वे तुम्हारे भोजन के लिए है। हुँ? और जितने पृथ्वी के पशु और आकाश के पक्षी और पृथ्वी पर रेंगने वाले जंतु हैं, जिनमें जीवन के प्राण हैं, उन सब के खाने के लिए मैंने सब हरे हरे छोटे पेड़ दिए हैं और वैसा ही हो गया। तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सबको देखा, तो क्या देखा कि बहुत ही अच्छा है। तब साँझ हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार से छठवां दिन हो गया। अच्छा, जब हम देखते हैं मनुष्य की रचना के बारे में तो उसमें थोड़ा सा टाइम लिया है ना, परमेश्वर ने टाइम लिया। और यदि आप उसका उत्पत्ति उसके दूसरे अध्याय में पढ़ेंगे तो आपको और डिटेल में पता पड़ेगा किस प्रकार से परमेश्वर ने बाकी बाकी जो चीजें थी, जैसे आकाश, पृथ्वी, जल, मछली और दूसरे प्राणी, जंतु, पशु, सब उसने कहा हो गया। लेकिन मनुष्य को बनाने के लिए उसने मिट्टी लिया और उसको आ, जैसे बोलते ना क्ले या गीला करके उसको एक शेप दिया अपने स्वरूप में और उसमें जीवन का श्वास फूंक दिया। यह हम दूसरे अध्याय में पढ़ते हैं। हम्म, और फिर वो जीवित प्राणी बन गया। एक विशेष व्यक्तिगत रूप से उसने टाइम लिया बनाने के लिए आपको और मुझको। तो हम लोग एक विशेष व्यक्तित्व हैं भाई, मनुष्य जाति, आप और मैं। बाकी दूसरे तो हैं जो उसने बनाया बहुत अच्छा, लेकिन जब यहाँ पर हम पढ़ते हैं बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि पहले तो ये कि उसने आदम और हवा को सब कुछ उनके अधिकार में दे दिया। भाई ये सब तुम्हारे लिए है, तुम देखो और इसको जरा देखते रहो कैसे कैसे क्या करना है, काम करो, खाओ पियो। इकतीस पद में बहुत इंटरेस्टिंग लिखा हुआ है, तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सबको देखा, तो क्या देखा? कि वो बहुत ही अच्छा है। तब साँझ हुई, भोर हुआ, इस प्रकार छठवां दिन। तो मनुष्य को परमेश्वर ने छठे दिन बनाया, छठवें दिन में बनाया। जी हाँ। और यदि आप इसका और विस्तृत में जानकारी लेना मांगते हैं तो उत्पत्ति उसका दूसरा अध्याय, हम उसमें नहीं जाएँगे क्योंकि हमारा टाइम तो बस थोड़ी देर में खत्म होने वाला है। लेकिन आप जानते हैं कि उसने मिट्टी से आपकी और मेरी रचना की, हम मिट्टी के बने हुए हैं और बहुत अपने स्वरूप में बनाया, पवित्र बनाया। लेकिन दुख की बात यह है कि आदम और हवा ने शैतान की बातों को सुना, उसकी बातों में आ गए। और तीसरे अध्याय में हम इसके बारे में पढ़ते हैं उत्पत्ति के कि किस प्रकार से शैतान ने बहकाया हवा को, फिर आदम को, और उसकी वजह से पूरा सृष्टि, विशेष करके पृथ्वी और हम जो रहते हैं इस पृथ्वी में, हम पर क्या हुआ? कर्स हो गया, हमारे ऊपर कर्स आ गया। और इस प्रकार से कर्स आने पर आ, हम बिल्कुल आ, मतलब पाप में मर गए, पापी हो गए, पापी हो गए। क्योंकि हम तो परमेश्वर परमेश्वर के संतान पहले होना था, लेकिन अब हम किसके संतान हैं? हम तो आदम और हवा के। और आदम और हवा ने पाप किया। अगर आदम और हवा पाप नहीं करते तो शायद हम परमेश्वर के और समीप रहते, लेकिन पता नहीं ऐसा हुआ। और हम जब आदम की संतान हैं तो हम भी उसके साथ ही साथ पापी बने, क्योंकि हम में आदम का खून दौड़ रहा है, आदम और हवा का, तो हम भी पापी बन गए। और लिखा हुआ है रोमियो के पांच बारह में, पांच अध्याय बारह में कि एक ही मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और सब जातियों में फैल गया, है ना, वो पाप का स्वभाव। लेकिन एक मनुष्य के द्वारा जीवन भी आया, और वो मनुष्य कौन है? प्रभु यीशु मसीह। वो हमारे लिए इस दुनिया में आया। दो हजार वर्ष पूर्व उसने अपना प्राण बलिदान क्रूस पर दिया हमारे पापों के लिए, क्योंकि पापों की मजदूरी, पाप का जो फल है वो क्या है? मौत है, मृत्यु है। और इस प्रकार से आ, हमारे लिए एक आशा है, गुड न्यूज़ है। और हो सकता है कि हमारे जो लोग सुन रहे हैं वो विश्वासी हों, तो बड़ी खुशी की बात है कि यदि आपने प्रभु को ग्रहण किया, अब आपका ये ज़िम्मेदारी है कि आप दूसरों को बताएँ इसके बारे में कि भाई परमेश्वर का एक प्लान है। ठीक है, परमेश्वर ने कहा हो गया, ये हो गया, लाइट हो गया, उजाला हो गया, पेड़ पौधे आ गए, सूरज चाँद बन गए, सौर मंडल बन गया, सब कुछ हो गया, आदम और हवा को बनाया, लेकिन सबसे तब तक तो बहुत अच्छा था, लेकिन बाद में शैतान के बहकावे में आ करके वो पापी बन गए और हम सब उसके साथ पापी बन गए, मनुष्य जाति। तो लेकिन हमारे लिए क्या है, एक शुभ संदेश भी है पूरा पूरे मानव जाति के लिए कि यीशु मसीह हमारे जगह पर क्रूस पर बलिदान हुआ। जो जो मौत हमको सहनी थी ना, आपको सहनी थी, वो प्रभु ने सह ली। लेकिन वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, ये भी बात है। और आज वो जीवित परमेश्वर है और हमारा और आपका ये कर्तव्य है कि इस उद्धार की बात को हम समझें और उसको अपनाएँ, यीशु पर विश्वास करें, अपने पापों से माफी मांगें और नया जीवन आरंभ करें। तब हमारा नाम जीवन की पुस्तक में लिखा जाएगा। और अगर आप विश्वासी हैं, जैसा मैं समझ सकता हूँ कि आप में से कई लोग प्रभु को प्यार करते हैं, तो आप दूसरों को इसके बारे में बताएँ कि भाई ये परमेश्वर का एक बहुत जबरदस्त प्लान है उद्धार का। यीशु मसीह के लहू के द्वारा ही हमारे पाप धुल जाते हैं, क्षमा किए जाते हैं, क्योंकि बिना लहू बहाए पापों की क्षमा नहीं होती। और वो लहू, वो खून प्रभु यीशु मसीह ने पवित्र लहू हमारे लिए बहाया है। तो यहाँ पर हम इन चीज सब बातों को यहाँ पर देखते हैं। परमेश्वर ने कहा, परमेश्वर ने कहा, अब परमेश्वर कहता है मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा। अब परमेश्वर कहता है मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। अब परमेश्वर कहता है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। तो इस प्रकार की चीजें यहाँ पर हम देखते हैं। सो मेरी आशा है कि ये जो दो एपिसोड मैंने आपके लिए बनाया, जिसमें जो शीर्षक हमारा है परमेश्वर ने कहा, आशा है कि ये हम सबों के लिए धन्यवाद का विषय है कि परमेश्वर ने हमारे लिए बनाया और हम इसकी देख रेख करें। उसके साथ ही साथ हम अपने आत्मिक जीवन की भी देख रेख करें, क्योंकि जल्द प्रभु यीशु मसीह आने वाले हैं और वो अपनी कलीसिया को ले जाएगा। क्या आप तैयार हैं?